डियर स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में ncert math class 8 exercise 1.2 को कंप्लीट करेंगे। 1.1 ऑलरेडी करवा दी है मैंने, तो उसका अगर आपने देखना है तो लिंक यहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो इस पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। 1.2 में है represent these numbers on number line. अब number line बनाने के लिए आपको स्केल का यूज करना है। स्केल से आप एक लाइन लगाएंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से। लाइन लगाने के बाद आपको क्या देखना है कि हमारा डिनोमिनेटर क्या है और नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव। तो ये नंबर पॉजिटिव है, तो जहां आप जीरो लगाएंगे, जीरो से आपने राइट साइड में मूवमेंट करनी है क्योंकि इस तरफ हमारे पॉजिटिव नंबर्स होते हैं। तो नीचे 4 है और डिनोमिनेटर 4 है और ऊपर है हमारा 7। तो 7 कट आप जो है लगा दें यहाँ पर। जैसे ये स्केल के पॉइंट होते हैं ना, तो स्केल के पॉइंट को देख के अगर आप लगाओगे तो इक्वल डिस्टेंस पे लगेंगे, ठीक है, 1 2 3 4 के हिसाब से। तो यहाँ पे 0 पे मैं 0 को रख लेता हूँ और स्केल के अकॉर्डिंग यहाँ पे कट लगा देने हैं आपने, 1 2 फिर 3 4 5 6 7, ठीक है, और 8। और इसको थोड़ा अगर आप चाहें तो डार्क भी कर सकते हैं ताकि क्लियरली विजिबल रहे, ठीक है। स्केल के साथ जितना काम करेंगे साफ सुथरा उतना ही अच्छा रहेगा। 1 2 3, यहाँ पे काउंटिंग लिखनी है आपको 4 5 6 7 8। तो यहाँ डिवाइड करेंगे किससे, अ, 4 से, जो हमारा डिनोमिनेटर यहाँ पे है। तो 4 4 4 4 4 एंड सेम here. तो हमारा नंबर हमें मिल चुका है सेवन बाई फोर। इसको आपने सर्कल कर देना है। ऐसे ही सेम वे में सेकंड क्वेश्चन के लिए number line बनाते हैं, उसमें है नेगेटिव इंटीजर। तो हम जो है number line बनाने के लिए एक लाइन लगाएंगे और सेंटर में रखेंगे 0, और इस तरफ अब हमें मूवमेंट करवानी है क्योंकि नेगेटिव नंबर्स हैं, ठीक है। तो 6 कट हम लगाते हैं यहाँ पे, 1 2 3 4 5 एंड 6। तो यहाँ पे आप लिखेंगे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, और डिवाइड कर देना है इसको 6 से, ठीक है। डिवाइड करने के बाद जो रिक्वायर्ड नंबर है वो हमारा हमें मिल चुका है। ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है represent minus two by eleven, minus five by eleven, minus nine by eleven on number line. Same जैसे हमने फर्स्ट, अ, क्वेश्चन किया है वैसे ही इसको करेंगे। number line बनाते हैं पहले।
इस तरह से। और आप देखें माइनस वाले नंबर्स हैं तो पॉजिटिव हमें लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस तरह से नाइन पॉइंट हम लेंगे, यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं, one two three four five six seven eight nine, ठीक है। तो यहाँ काउंटिंग लिख देते हैं, minus one by eleven, minus two by eleven, minus three by eleven, minus four by eleven, minus five by eleven, minus six by eleven, minus seven by eleven, minus eight by eleven and minus nine by eleven, ठीक है। तो जो जो हमें चाहिए था उसको सर्कल कर देते हैं, two by eleven, minus five by eleven और माइनस नाइन बाई इलेवन, ठीक है। इस तरह से आपने रिप्रेजेंट कर देना है। Next, next third question, write five rational number which are smaller than two. तो टू से छोटे पांच rational number हमें लिखने हैं। तो इसके बहुत से वे होते हैं इसको लिखने के। एक सिंपल वे जो है वो ये है कि आप टू को लिख सकते हैं टू बाई वन, ठीक है। अब ऊपर और नीचे किससे मल्टीप्लाई कीजिए, जितने आपको rational number चाहिए उससे एक प्लस करके, फाइव rational number चाहिए तो वन प्लस करेंगे सिक्स, तो सिक्स से ऊपर और नीचे इसको कर दो मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये बन जाएगा ट्वेल्व बाई सिक्स, कैंसिल करोगे टू ही आएगा ना, तो two is equal to twelve by six. अब इससे छोटे चाहिए तो ज़ीरो और इसके बीच में जितने मर्जी आप नंबर ढूंढ सकते हैं। हम लिख सकते हैं one by six, two by six, three by six, four by six and five by six. तो ये आपके पांच ऐसे rational number हैं जो, अ, स्मॉलर देन टू हैं, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ में है find ten rational numbers between minus two by five and one by two. अब दस rational number हमें इनके बीच के निकालने हैं। तो जब ऐसे दो rational number हमें गिवन हो तो आपको पहले इनका डिनोमिनेटर सेम कर लेना है, ठीक है। सबसे पहला काम फाइव और टू है तो हम इस स्टेटमेंट को लिखते हैं minus two by five and one by two. अब वो कैसे सेम करोगे आप, डिनोमिनेटर जो इसके नीचे है इससे ऊपर और नीचे इसको मल्टीप्लाई कर दो, और जो इसके नीचे है उसको इधर मल्टीप्लाई करवा दो, ठीक है। तो ये आ जाएगा minus four divide by ten और ये आ जाएगा फाइव डिवाइड बाई टेन। अब इनके बीच में हमें नंबर चाहिए टेन, तो आप क्या करेंगे, तो आप जो है जितने नंबर चाहिए उससे आप ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करवा दो वन प्लस करके, ठीक है। तो ये हो जाएगा इलेवन, क्योंकि टेन rational number चाहिए तो इलेवन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी और इधर इसको भी, ठीक है, अब आप इनके बीच में कितने ही नंबर ढूंढ सकते हैं। ठीक है, वैसे यहाँ पे माइनस था, यहाँ प्लस था, तो आप टू और थ्री से भी करते तब भी बहुत से नंबर इनके बीच में आ जाते हैं। तो ये बन जाएगा minus forty four divide by one hundred ten, ये हो जाएगा fifty five divide by one hundred ten. तो देखिए इनके बीच में बहुत सारे नंबर जो हैं आपके पास आ रहे हैं, तो आप कोई भी लिख सकते हैं। जैसे मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, अ, one by one hundred ten, two by one hundred ten, three by one hundred ten, और भी कुछ भी लिख सकते हैं आप। मान लीजिए twenty five by one hundred ten, तो कितने ही नंबर हैं आपको जितने चाहिए आप इसके बीच में लिख दीजिए। Twenty six by one hundred ten, twenty seven by one hundred ten, twenty eight by one hundred ten, twenty nine by one hundred ten, thirty by and so on. तो जितने आपको चाहिए आप लिख लीजिए। माइनस वाले भी आप लिख सकते हैं इसमें, प्लस वाले भी, ठीक है। माइनस फोर्टी फोर से फिफ्टी फाइव के बीच में। फिर आता है फाइंड, फिफ्थ में भी सेम है, find five rational number between. तो इनके बीच के फाइव rational number चाहिए, तो फर्स्ट हमारा काम क्या होगा, डिनोमिनेटर को सेम करने का। तो ये हो जाएगा फोर बाई फाइव। अब डिनोमिनेटर सेम कैसे करेंगे, इसको थोड़ा आगे बढ़ाएंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो इसके नीचे है फाइव फाइव, और इधर इसको आगे बढ़ा के मल्टीप्लाई करेंगे जो इसके नीचे था थ्री थ्री। तो ये हो जाएगा टू फाइव जा टेन बाई फिफ्टीन, और ये हो जाएगा ट्वेल्व बाई फिफ्टीन, ठीक है। अब इनके बीच में नंबर आता है इलेवन बाई फिफ्टीन। हमें चाहिए पांच नंबर, तो आप जो है इसको फाइव से सिक्स से किसी से भी मल्टीप्लाई कर दीजिए तो पांच नंबर आपके पास आ जाएंगे, ठीक है। तो फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, फाइव सिक्स आप किसी से भी कीजिए तो कोई गलत नहीं होगा, अपनी मर्जी से आप किसी से भी कर सकते हैं। तो हम करते हैं फोर से, तो ten divide by fifteen multiply four multiply four करना है। कंडीशन क्या है कि ऊपर और नीचे दोनों करना है, सिंगल या ऊपर या नीचे नहीं कर देना है। Twelve multiply by four divide by fifteen multiply by four, तो ये हो जाएगा फोर्टी डिवाइड बाई सिक्सटी, और ये हो जाएगा ट्वेल्व फोर जो फोर्टी एट डिवाइड बाई सिक्सटी। अब इनके बीच में देखो आठ नंबर आते हैं, forty one by sixty, forty two by sixty, forty three by sixty, forty four by sixty and forty five by sixty. हमें पाँच चाहिए तो पाँच हमारे नंबर आ गए हैं। फिर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट वाले में है minus three by two and five by three, ठीक है। तो इसमें, इसमें भी आप क्या करेंगे, थ्री से इधर दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और टू था इसके नीचे, इसको इधर मल्टीप्लाई करवा दो, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री थ्री जा nine by six comma five two जा टेन बाई सिक्स। तो इनके बीच में ऑलरेडी पाँच से ज़्यादा नंबर हैं तो हम आसानी से लिख सकते हैं, इसको किसी से मल्टीप्लाई करवाने की ज़रूरत आपको नहीं है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं minus eight by six, minus seven by six, minus six by six, minus five by six and minus four by six, ठीक है। तो ये आ गया आपका आंसर। लास्ट क्वेश्चन में भी सेम इसी तरीके से आपको करना है, one by four and one by two. तो इसको मल्टीप्लाई करवा दोगे आप टू से ऊपर और नीचे, और इसको मल्टीप्लाई करवा दोगे आप सॉरी फोर से, ठीक है, ताकि डिनोमिनेटर सेम हो जाए। तो वन टू जा टू बाई एट, एट और कॉमा लगा के लिख देंगे फोर बाई एट। अब टू और फोर के बीच में तो थ्री आता है सिर्फ, हमें पाँच नंबर चाहिए, तो हम जो है इसको मल्टीप्लाई करवा देंगे किसी और नंबर से, जैसे फॉर एग्जांपल हम करते हैं इसको फोर से मल्टीप्लाई, ठीक है, तो फोर से ऊपर भी कर दो और नीचे भी, सेम वे में फोर से ऊपर भी और नीचे भी, तो ये हो जाएगा फोर टू जा एट बाई थर्टी टू और ये हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन बाई थर्टी टू। तो अब आप देखें इनके बीच में बहुत से नंबर आ रहे हैं, तो इनको आप जो है लिख सकते हैं nine by thirty two, ten by thirty two, eleven by thirty two, इस तरह से आप जितने चाहें आप इसमें लिख दीजिए। Write five rational numbers greater than minus two. तो पांच नंबर लिखने हैं हमें जो माइनस टू से बड़े हैं, तो माइनस टू को हम लिख सकते हैं is equal to minus two by one. अब इसको आप आ, किसी से भी आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं थोड़े बड़े नंबर से, जैसे हम मान लीजिए कर देते हैं माइनस टू बाई वन को फाइव से, ठीक है, ऊपर और नीचे, आपकी मर्जी है, इसको किसी से भी करवा सकते हैं, थोड़ा बड़ा ही लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो माइनस टेन बाई फाइव हो जाएगा। अब इससे बड़े लेने हैं तो माइनस टेन से बड़ा कौन होगा, माइनस इलेवन या माइनस नाइन, माइनस नाइन, ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है, माइनस में अपोजिट हो जाता है सिस्टम। तो इसमें बड़े हमें लिखने हैं तो ये आ जाएगा minus nine by five, minus eight by five, minus seven by five, minus six by five, minus five by five, इस तरह से आपको ये नंबर्स लिख देने हैं, ठीक है। माइनस फाइव बाई फाइव को आप माइनस वन भी लिख सकते हैं क्योंकि ये कैंसिल होकर वन दे देता है हमें, ठीक है। तो पांच रैशनल नंबर इस तरह से लिखने हैं। लास्ट है find ten rational numbers between Three by five and three by four और इनके बीच में टेन rational number हमें चाहिए। तो हम क्या करेंगे, पहले डिनोमिनेटर को सेम करेंगे। इधर फोर है तो फोर से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, इधर फाइव है तो फाइव से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये आ जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व डिवाइड बाय फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और डिवाइड बाय फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब इनके बीच में टेन rational number नहीं है, ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन टू ही rational number बन रहे हैं हमारे पास। तो हम टेन बनाने के लिए आप जो है टेन है यहाँ पे, टेन में वन प्लस वन इंक्रीज कर दीजिए इलेवन, इलेवन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, तब भी आपका जो है सिंपल जो नंबर आपको चाहिए वो आ जाएगा, ठीक है। वैसे आप इसको एट से करेंगे, एट से ऊपर किसी से भी कर दीजिए तब भी आ जाएगा। टेन से, यहाँ टेन है तो टेन से ही करवा देते हैं हम, टेन ऊपर भी और नीचे भी, यहाँ पे भी टेन और यहाँ पे भी टेन, ठीक है। तो यहाँ कितना आ जाएगा, one twenty divide by two, twenty की टेन से करेंगे टू हंड्रेड, फिर one fifty divide by two hundred. तो देखिए इनके बीच में नंबर आ गए ना, बहुत सारे नंबर आ गए। तो हमें टेन लिखने तो हम लिखेंगे यहाँ पे one twenty one by two hundred, one twenty two by two hundred, one twenty three by two hundred, one twenty five by two hundred, one twenty six by two hundred, one twenty seven by and one twenty eight, nine and one thirty, ठीक है। इस तरह से आपने टेन rational number लिख देने हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हमने कंप्लीट किया exercise 1.2 को। ऐसे ही और नई नई वीडियोस आपके पास आते रहेंगे, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।